हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी आज की स्टूडियो में आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज हम सीखने वाले हैं छत्तीस साइज blouse ka back neck design. तो देखिए, हम शोल्डर लिए हैं साढ़े पाँच इंच डीप नेक के हिसाब से, और यहाँ पे आर्म होल की लंबाई हम छः इंच लिए हैं और टोटल लंबाई हम साढ़े पंद्रह इंच लिए हैं। इसे हमें हमें साढ़े चौदह इंच में रेडी रखना है। सीने का चौथाई भाग नौ इंच और दो इंच हमारा मार्जिन का। तो देखिए फ्रेंड्स, गले की cutting मैंने कर ली है। अब जो अंदर से गला cutting करके जो बीच का कपड़ा निकला हुआ है उसे हम पेस्टिंग पेपर के ऊपर रखेंगे। बंद भाग की तरह बंद भाग को मिलाते हुए इस तरह से रख लेना है और देखिए बिल्कुल बराबर से हमें मार्किंग कर लेनी है। तो आपको हम बता दे रहे हैं कि ऊपर से गले की चौड़ाई हम ढाई इंच लिए हैं। देखिए यहाँ से ढाई इंच ऊपर के गले की चौड़ाई लिए हैं और गले की लंबाई साढ़े दस इंच लिए हैं और नीचे से गले की चौड़ाई पूरा साढ़े तीन इंच में है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपने गले की लंबाई के हिसाब से पहले गले की cutting कर लें और उसके बाद से जो गला का शेप निकलता है उसे हम पेस्टिंग पेपर के ऊपर रखेंगे और इस तरह से मार्किंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मार्किंग करने के बाद से फिर से एक इंच बाहर की साइड करते हुए एक और मार्किंग कर लेंगे मार्जिन के लिए। तो इस तरह से दोनों मार्किंग को डार्क कर लेंगे और उसके बाद से देखिए फ्रेंड्स, गले की cutting कर लेंगे हम। तो अगर आपके पास पेस्टिंग पेपर नहीं है तो आप सिंपल गला भी बना सकते हैं, लेकिन पेस्टिंग पेपर लगाने से गले में फिनिशिंग आती है। तो देखिए फ्रेंड्स, गले की cutting हम कर लिए हैं। बाहर के साइड से जो भी एक्स्ट्रा पेस्टिंग पेपर होगा उसे इस तरह से कट करके बराबर कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, गले की cutting हो चुकी है और आप देख सकते हैं गला का शेप बहुत ही अच्छा आया है। तो उसके लिए देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें गला पट्टी लगाने के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं है। तो उसके लिए देखिए फ्रेंड्स, सिंपली आपको करना क्या है, अस्तर का जो गला कटा हुआ है बिल्कुल उससे बराबर करते हुए इस तरह से मिलाते हुए हम प्रेस से इसे इस पर पेस्ट कर लेंगे, यानी चिपका लेंगे। अगर प्रेस से आप नहीं चिपकाना चाहते हैं तो सिंपली सिलाई लगा करके भी इसे इस पर फिक्स कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, पेस्ट करने के बाद से हम उसके बाद से देखिए अब साड़ी का जो मेन पीस होगा उसको लेंगे और उसके सीधे साइड को मिलाते हुए बिल्कुल बीचों बीच में हम इसे देखिए इस तरह से दोनों का सीधा साइड होना चाहिए और यहाँ पे पिनअप कर लेंगे और नीचे के साइड भी एक पिनअप कर लेंगे ताकि हमारा अस्तर वाला जो पीस है इधर उधर ना खिसके और हमारा गला सेंटर में बने। तो देखिए फ्रेंड्स, मेन कपड़े के ऊपर रख कर के अस्तर वाले पार्ट को एक चाप का मार्जिन लेते हुए पूरे गले को स्टिच कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कपड़ा बहुत फिसल रहा है, फिसलने वाला कपड़ा है, तो इसके लिए आपको बहुत ही सावधानी से सिलाई लगानी है।
जब भी आप इस तरह का ब्लाउज बनाएं तो। तो एक चाप कपड़ा मार्जिन में लेते हुए पूरे गले को स्टिच कर लेंगे इस तरह से हाथ से फिनिशिंग देते हुए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं गले पे सिलाई लग चुकी है। अब गले के बीच का जो एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसे कट करके बराबर कर लेंगे और जहाँ भी आप सिलाई चलाएं उसे आपको एक चाप कपड़ा बाहर के साइड छोड़ते हुए कट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स अंदर का जो भी कपड़ा है उसे हम कट करके निकाल लिए हैं। अब पूरे गले पे छोटा-छोटा कट लगा देंगे ताकि हमारा अस्तर अंदर के साइड अच्छे से फोल्ड हो जाए। तो कट लगाने के बाद से देखिए फ्रेंड्स अब हम अस्तर को बाहर की साइड करेंगे और बाहर के साइड करने के बाद से देखिए एक कच्ची सिलाई लगाएंगे पूरे गले पे और ये जो सिलाई है हमारी अस्तर के ऊपर चलनी चाहिए। और जो एक चप कपड़ा हम मार्जिन में दबाए थे गला ज्वाइंट करते टाइम, उस मार्जिन वाले पार्ट को आपको अस्तर की साइड ही रखना है और उसी के ऊपर सिलाई लगानी है। तो देखिए फ्रेंड्स अब सिंपली इसे हम अंदर की साइड पलट लिए हैं गले को और ऊपर से एक फिनिशिंग की सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से पूरे गले को हम स्टिच कर लेंगे ऊपर की साइड से फिनिशिंग करते हुए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि पूरे गले के राउंड पे हम सिलाई लगा लिए हैं। तो गला हमारा बन चुका है। अब इस तरह से इसे हम पलट लेंगे और पलटने के बाद से देखिए अस्तर के बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा करके इसे मेन कपड़े से ज्वाइंट कर लेंगे। तो अस्तर के पूरे किनारे को स्टिच कर लिए हैं। बाहर के साइड जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसे कट करके निकाल लेंगे। तो इसी तरह से दूसरे साइड भी कट करके फिनिशिंग कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि बैक पार्ट को हम रेडी कर लिए हैं। अब यहाँ पे देखिए दो इंच चौड़ी पट्टी लेंगे। ये पट्टी बिल्कुल सीधी होनी चाहिए और ये जो हमारा साड़ी का मेन पीस होता है उसमें से आपको लेना है। और देखिए इस तरह से दोनों साइड से इसे फोल्ड करते हुए बिल्कुल कॉर्नर पे सिलाई लगानी है और इस पट्टी को आपको बिल्कुल बराबर से फोल्ड करना है, चौड़ी या पतली पट्टी नहीं होनी चाहिए।
तो देखिए पट्टी को फोल्ड करके एक साइड सिलाई लगा लिए हैं। अब हम फिर से दूसरे साइड सिलाई लगा करके पट्टी में फिनिशिंग देंगे। और सेम इसी तरह से आपको दो तीन पट्टी रेडी कर लेना है जितना में आपका गला कवर हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, दो दो इंच लंबाई में इस पट्टी को हम कट कर लेंगे। तो दो इंच आप एक बार माप लें और उसके बाद से देखिए दोनों साइड से इस तरह से घुमाते हुए पूरे पट्टी को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद से इसे कट कर लेंगे ताकि पूरा पट्टी हमारा बराबर से कट हो। तो इसी तरह से पूरे पट्टी को कट करके रेडी कर लेंगे कर लेंगे दो दो इंच की लंबाई में। अब देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करते हुए पूरे गले को कवर कर लेंगे इस पट्टी से। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से मैं गले में अटैच कर रही हूँ, उसी तरह से आपको भी कर लेना है। और डबल फोल्ड करने के बाद से आप जब भी पट्टी लगाएं तो पट्टी का जो बाहर के बाहर वाला भाग है हर एक पट्टी का सेम होना चाहिए और इसकी दूरी भी सेम ही होनी चाहिए। आप देख सकते हैं इसके बीच में थोड़ा सा मैं गैप छोड़ रही हूँ, तो गैपिंग आपको हर एक पट्टी के बाद उतना ही छोड़ना है, ज़्यादा या कम नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड्स देखिए इसी तरह से हम पूरे गले को कवर कर लेंगे। तो देखिए पूरे गले पे हम पट्टी को अटैच कर लिए हैं बिल्कुल बराबर से, आप देख सकते हैं। अब नीचे की साइड हम कमर पट्टी ज्वाइंट करेंगे। तो कमर पट्टी वाली चौड़ाई हम लिए हैं डेढ़ से दो इंच आप ले सकते हैं। तो देखिए पट्टी ज्वाइंट करने के बाद से अब हम पट्टी को बाहर की साइड करेंगे और एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे पट्टी के ऊपर। ब्लाउज के ऊपर सिलाई नहीं चलनी चाहिए। तो देखिए अब इसे हम उल्टे साइड करके और इस तरह से डबल में फोल्ड करते हुए कच्ची सिलाई इसके ऊपर भी लगाएंगे, क्योंकि तुरपाई के बाद से ये सिलाई हमें निकालना होता है, तो इसलिए आप इस पर कच्ची सिलाई ही लगाएं। अगर आपको इस सिलाई को फिक्स चला देना है तो आप इसको पक्की सिलाई चलाएं। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, बैक पार्ट में हम टक्स डालते हैं तो भी आपको इस तरह से डाल लेना है और सेम इसी तरह से हम दूसरे साइड भी टक्स लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से अब इसमें मोती अटैच करेंगे। तो देखिए पूरे गले पे मोती हम लगा लिए हैं और यहाँ पे जितना बाकी है मैं उसमें मोती लगा करके आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए जो भी बीच में गैपिंग है उसके बीचों बीच में हमें मोती अटैच करना है। तो देखिए इस तरह से हम धागे को दूसरे साइड लाएंगे और इस तरह से खींचते हुए बराबर कर लेंगे इसे। फिर से एक मोती लेंगे और देखिए उसको लेकर के इसके बिल्कुल बीचों बीच से हम सुई को निकालेंगे और फिर से देखिए एक मोती बिल्कुल बीचों बीच में अटैच हो गया और इसी तरह से कंटिन्यू करके पूरे गले को कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इस तरह से बहुत ही इजीली मोती अटैच हो जाता है गले में। तो देखिए मोती को लेना है और बिल्कुल बीचों बीच में इसे टक कर लेना है। तो पूरे गले को हम कवर कर लिए हैं मोती से, अब दूसरे साइड अच्छे से बांध लेंगे। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स स्क्वायर में एक पीस लेंगे और मैं यहाँ पे रेडीमेड डोरी ली हूँ, आप चाहें तो कपड़े का भी डोरी बना सकते हैं। और इस तरह से यहाँ पे ट्रायंगल में फोल्ड करते हुए फैब्रिक लटकन रेडी करेंगे। तो देखिए जो भी एक्स्ट्रा बाहर की साइड कपड़ा होगा उसे कट करके अब हम इसे पलट लेंगे और पलटने के बाद से देखिए फ्रेंड्स सेम इसी तरह से दूसरी साइड भी हम रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे मैं तीन इंच नीचे डोरी टक की हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ब्लाउज का फाइनल लुक कितना फैंसी आया है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए thank you. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।